हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो जैसा दोस्तों आपने थंबनेल पे देखा हुआ है कि Direct Solar से बैटरी चार्ज करने पर बैटरी ब्लास्ट हो चुका है। तो ये एक रियल घटना है दोस्तों, जो कि किसी और के साथ नहीं दोस्तों, हमारे एक बहुत ही करीबी फ्रेंड के साथ ही हुआ है। वो अपनी बैटरी को इस्तेमाल कर रहा था अपने Solar Panel के साथ और उसकी जो बैटरी है वो ब्लास्ट हो चुकी है। तो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि क्यों उसकी बैटरी जो है ब्लास्ट हो चुकी है। दरअसल दोस्तों उसी का एक बहुत बड़ा गलती था जिसके वजह से उसकी बैटरी जो है वो ब्लास्ट हुई है। अगर दोस्तों आप भी वो गलती करते हो तो आपकी भी बैटरी के साथ ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो मैं सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो का शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि उसकी बैटरी जो है वो कैसे ब्लास्ट हुई है। ये फ्रेंड्स, वो बैटरी इस्तेमाल कर रहा था डेढ़ सौ एम्पियर की इन्वर्टर बैटरी और Solar Panel का जो इस्तेमाल कर रहा था वो सौ सौ वाट की दो Solar Panel का इस्तेमाल कर रहा था और दोनों Solar Panel मिला के आठ से नौ एम्पियर उसको उसकी बैटरी को आउटपुट सप्लाई मिल रही थी। और दो Solar Panel का जो कैपेसिटी हो जाता है वो आठ से नौ एम्पियर की हो जाती है। और दोस्तों पिछले कई महीनों से वो अपनी बैटरी को कुछ इस तरह से ही इस्तेमाल कर रहा था। जैसे देखिए क्या होता था, पहले हमारे एरिया में इलेक्ट्रिसिटी की बहुत कमी रहती थी, मतलब दोस्तों बारह से चौदह घंटा ही बिजली रहता था और बिजली जाने के बाद वो बैटरी का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा करता था। मतलब उसके घर में उतना ही ज़्यादा लोड भी है। अगर दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहता था, solar से बैटरी तो चार्ज हो जाता है और बैटरी से दोस्तों घर का लोड भी चलता है। मतलब कि दोस्तों अगर solar से बैटरी भी चार्ज होती है, घर का लोड भी चलता है, तो कोई दिक्कत नहीं रहता है, बैटरी रिसाइकल होते रहता है। लेकिन दोस्तों अभी हमारे एरिया में पिछले कई महीनों से इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही अच्छा खासा रहता है। चौबीस घंटे में से दोस्तों बाईस से तेईस घंटा इलेक्ट्रिसिटी रहता ही है। तो इसमें दोस्तों उसको solar लगाने का कोई ज़रूरत नहीं था अगर उसको बिजली बिल कम नहीं करना था तो। तो वो क्या करता था दोस्तों कि अपनी बैटरी को अपने इन्वर्टर से भी चार्ज करता था और solar से भी चार्ज करता था। उसका solar का जो कनेक्शन है वो अपनी बैटरी में लगा के रखा हुआ था और उसकी बैटरी जो है इन्वर्टर से भी चार्ज हो रही थी और Solar Panel से भी चार्ज हो रही थी। हालांकि दोस्तों जो इन्वर्टर होता है वो आपकी बैटरी को नब्बे परसेंट चार्ज करने के बाद वो चार्जिंग करना बंद कर देता है, जैसे वो फुल चार्ज बता देता है। अब उसका मेन गलती ये था कि उसने solar तो लगाया हुआ था, लेकिन दोस्तों उसने एक कंट्रोलर नहीं लगाया हुआ था, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हुई हैं। अगर वो दोस्तों कंट्रोलर लगा के रखता तो उसकी बैटरी में कोई इफेक्ट नहीं होती, या तो मतलब कि दोस्तों ये बैटरी उसकी ब्लास्ट नहीं होती। अभी दोस्तों वो बैटरी का इस्तेमाल भी ज़्यादातर नहीं कर पा रहा है क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छा खासा रहता है। और दोस्तों सपोज़ क्या होगा कि हमारा बैटरी अगर फुल चार्ज हो जाता है, उसके बाद भी अगर हम कंटिन्यू अपनी बैटरी को चार्ज करते रहते तो हमारा बैटरी तो ख़राब होना ही था। तो इस वजह से उसके बैटरी फटने का एक और कारण था कि उसकी बैटरी में पानी की कमी थी। मतलब दोस्तों उसकी बैटरी में पानी कम होने की वजह से उसकी बैटरी जो है वो ब्लास्ट हो गई। अगर दोस्तों पानी अगर रहता तो उसकी बैटरी शायद होता कि ब्लास्ट नहीं हो पाता, लेकिन पानी की कमी थी जिस वजह से उसकी बैटरी जो है अचानक से ब्लास्ट हो गई।
तो ठीक है दोस्तों, तो आप भी अगर आप Solar Panel का इस्तेमाल करते हो तो solar चार्ज कंट्रोलर लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर वो दोस्तों solar चार्ज कंट्रोलर का इस्तेमाल करता तो solar चार्ज कंट्रोलर जो है हमारी battery को ओवर चार्ज होने नहीं देता है और उसकी battery को ओवर चार्ज नहीं होने देता, जिसकी वजह से उसकी battery भी सेफ रहती। ठीक है गाइस, तो अगर आप भी Solar Panel का इस्तेमाल करते हो चाहे किसी भी सिचुएशन में, तो कंट्रोलर का इस्तेमाल करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि इस वीडियो में आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है solar चार्ज कंट्रोलर से रिलेटेड, battery से रिलेटेड या फिर solar से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कुछ अगर मेरे से बात करना चाहते हैं तो मेरे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, नीचे दिया गया है मेरा Instagram का यूज़र आईडी, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी जाके दोस्तों लिंक पे क्लिक करके मुझे डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, मैं आपके मैसेज का हंड्रेड परसेंट रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर Subscribe करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।